ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मैं शिविका आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शिव नंदिनी शिविका में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का ये ज्योतिषीय वीडियो mithun राशि वालों के लिए बेहद ही खास है। मार्च 2023 का मंथली प्रेडिक्शंस करेंगे, उनके लिए कैसा रहेगा ये आने वाला महीना, कैसी परिस्थितियां बनने वाली है, आने वाली है आपके जीवन में, सब कुछ आपका प्रेम, प्यार, स्वास्थ्य, पढ़ाई, आपका वैवाहिक जीवन, बिजनेस, व्यापार और करेंगे बात आपके भाग्य की कि कितना इस महीने में आपका साथ देगा आपका भाग्य या नहीं देगा, सब कुछ आपके नवग्रह क्या फल देने जा रहे हैं आपको मार्च के महीने में, सब कुछ डिटेल में जानेंगे। दोस्तों, जैसे ही मार्च का महीना जो है जब वो शुरू होगा तो आपके राशि mithun से नवग्रहों की स्थिति जो है वो कुछ इस प्रकार से होगी जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ट्वेल्थ हाउस में विराजमान रहेंगे आपके मंगल, आपके इलेवेंथ हाउस में होंगे राहुदेव, जहां आपके टेंथ हाउस में विराजमान होंगे आपके शुक्र के साथ में गुरु, जबकि नाइन्थ हाउस में विराजमान रहेंगे तीन ग्रह, जी हाँ, शनि, सूर्य और बुध, और आपके पंचम घर में विराजमान होंगे केतु। अब आपको बड़े ही ध्यान से सुनना और समझना होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीजें बताऊंगी। सबसे पहले बात करते हैं आपके खुद के बारे में, यानी आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, आपका फर्स्ट हाउस का मालिक बनते हैं बुध ग्रह, और बुध ग्रह आपके कहाँ पर विराजमान हैं दोस्तों? जी बिल्कुल, आपके नाइन्थ हाउस में है, और कुंडली में नाइन्थ हाउस काफी शुभ होता है, और ऐसे में वहां पर विराजमान कौन है? बुध। तो यहाँ आपके स्वास्थ्य, हेल्थ रिलेटेड कोई भी इशूज से आपको डील नहीं करना पड़ेगा मार्च के महीने में। बट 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 तेरह मार्च तक ही, क्योंकि फिर मंगल इधर आपके फर्स्ट हाउस में आ जाएंगे ना, और जब मंगल फर्स्ट हाउस में आते हैं तो हेडेक का इश्यूज होने लगता है। बट ऐसे अगर इम्यूनिटी का सिस्टम देखा जाए आपका तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर आपको कोई स्किन रिलेटेड इश्यूज थी या फिर इन्फेक्शन ऐसा कुछ था तो उससे आपको थोड़ा राहत जरूर मिल जाएगी। अब बात करते हैं विद्यार्थियों की, उनके लिए कैसा रहने वाला है मार्च का महीना, चलिए जानते हैं। फिफ्थ हाउस जेन्युइनली होता है पढ़ाई का, जिसके मालिक होते हैं शुक्र, और आपकी कुंडली में शुक्र टेंथ हाउस में होंगे मार्च के महीने में, और ये पोजीशन उच्च की है शुक्र का। उसके बाद वो इलेवेंथ हाउस में चले जाएंगे। बट वेट, ट्वेल्थ मार्च तक पढ़ाई बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन लेकिन उसके बाद शुक्र के साथ राहु भी विराजमान हो जाएंगे। तो ओवरऑल अगर बात करें तो, तो ट्वेल्थ मार्च तक सब बढ़िया रहेगा, पर उसके बाद थोड़ा कंफ्यूजन बना रहेगा विद्यार्थियों में। बट बट अगर आपकी कोई एग्ज़ाम है और वो भी 12 मार्च से पहले, तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। बट अगर आप कोई एडमिशन वगैरह लेना चाहते हैं किसी इंस्टीट्यूट में, किसी कॉलेज में या फिर स्कूल में, तो ले सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं आपके लव रिलेशन की, जिसका हाउस होता है फिफ्थ हाउस और शुक्र बनते हैं आपके फिफ्थ हाउस का मालिक और इधर केतु विराजमान है फिफ्थ हाउस में और ये एक अशुभ ग्रह है, जबकि फिफ्थ हाउस कुंडली में काफी शुभ घर होता है। यानी कि आपकी कुंडली में मार्च के महीने में शुभ घर में अशुभ ग्रह बैठेंगे, यानी कि जब शुभ घर में कोई अशुभ ग्रह बैठता है तो वो अशुभ ही परिणाम देने लगता है। यहाँ आपके रिलेशन में अनसेटिस्फेक्शन का दौर लाएंगे केतु। जी हाँ, आपके लव पार्टनर या आप दोनों में से कोई अनसेटिस्फाइड अवश्य रहेंगे। बट शुक्र की पोजीशन इधर अच्छी है, उच्च की है, तो प्रेम प्यार चलेगा ही। जो आप चाहते हो, आपके डिजायर्स जो भी हैं वो पूरी करेंगे आपके पार्टनर, क्योंकि कुंडली में टेंथ हाउस में शुक्र उच्च का माना जाता है। तो हाँ, केतु इतना इफेक्टिव नहीं करेगा, बट फिर भी थोड़ा बहुत ध्यान अवश्य रखिएगा, बैलेंस्ड रहने की कोशिश अवश्य करिएगा। अब बात करेंगे आपके मैरिड लाइफ की, क्या सिचुएशन बनने वाले हैं डिटेल में। दोस्तों, मैरिड लाइफ का घर होता है कुंडली में सेवेंथ हाउस का, जिसका मालिक बनते हैं देवगुरु बृहस्पति और इधर आपके बृहस्पति आपकी कुंडली में टेंथ हाउस में विराजमान है शुक्र के साथ में। दोनों ही बहुत ही शुभ ग्रह हैं। बृहस्पति धन और भाग्य का मालिक है, जबकि शुक्र आराम विलासिता के मालिक है। तो मैरिड लाइफ में आपके किसी भी प्रकार का कोई इश्यूज नजर नहीं आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके मैरिड लाइफ में मार्च के महीने में। और एक बात, देव गुरु बृहस्पति और शुक्र दोनों ही गुरु हैं, तो ऐसे में जातक यानी पति पत्नी दोनों आध्यात्मिक के तरफ ज्यादा आकर्षित होंगे, स्पिरिचुअलिटी में ज्यादा कार्य करेंगे। वहीं शुक्र प्रेम और रिश्तों का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि बृहस्पति विवाह का प्रतिनिधित्व करता है। और इसी युति के कारण जातक के प्रेम विवाह या फिर लव मैरिज होने की संभावना काफी बढ़ जाती है। जी हाँ, पॉसिबिलिटीज ये भी है कि जो रिलेशन में है या जो रिश्ते ढूंढ रहे हैं शादी के लिए, उनका विवाह हो सकता है। परंतु ऐसे में जातक के एक से अधिक घनिष्ठ संबंध भी होने की पॉसिबिलिटीज रहेगी। मैरिड लाइफ तो मोस्टली अच्छी ही रहेगी, परंतु 12 मार्च के बाद और बेहतर बॉन्ड बनता हुआ नजर आ रहा है। अंडरस्टैंडिंग आप दोनों में बहुत अच्छा होने लगेगा, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग जो है वो आप दोनों में एक अलग ही लेवल का बनने लगेगा 12 मार्च के बाद। इसके बाद चलिए अब बात करते हैं आपके भाग्य की, बिजनेस की और करियर की।
दोस्तों, भाग्य का मालिक बनते हैं शनिदेव, जो कि खुद के ही घर में विराजमान है, परंतु अकेले नहीं है शनिदेव, उनके साथ सूर्य, उनका पिता और बुध भी विराजमान है। शनि अच्छे हैं यानी आपका भाग्य भी अच्छा रहेगा, और जब भाग्य अच्छा है तो किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य, शुभ कार्य करना बहुत ही अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। किसी भी प्रकार का कोई डिसीजन अगर आप लेना चाहते हैं तो वो ले लीजिए, आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। न्यू कार, न्यू व्हीकल कुछ भी अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद लीजिए, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। पर कुंडली अवश्य देख लीजिएगा अपनी, क्योंकि आपका कुंडली हमें नहीं पता है। वहीं दोस्तों, करियर के मालिक बनते हैं देवगुरु बृहस्पति, जो कि अपने ही घर में विराजमान है। शनि अपने घर में और इधर देवगुरु बृहस्पति भी अपने ही घर में विराजमान है। तो जब दोनों ग्रह अपने घर में हैं तो भाग्य के साथ साथ आप अपने कार्यों में भी आगे बढ़ते जाएंगे। पर अगर आप कानून या लॉ से जुड़े हुए कार्यों को करते हैं या उनसे रिलेटेड, तो यहाँ आपके गुरु आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। साथ ही अगर आप किसी कंप्यूटर या किसी ग्रुप को लीड करते हैं तो भी आपके करियर में ग्रोथ होगी। आप बड़े ही शांति से सारे कार्यों को करते चले जाएंगे। करियर में तनाव कहीं भी नजर नहीं आ रही है, तो हाँ, करियर के लिए कोई भी इश्यूज को आपको फेस करना नहीं पड़ेगा इस महीने में, क्योंकि राशि के जो मालिक हैं उनकी भी स्थिति बहुत अच्छी है और बृहस्पति की भी, तो कोई इश्यूज नहीं आएगा। क्योंकि जब राशि की मालिक की जो स्थिति है वो खराब होती है तभी जातक को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, पर इस टाइम ऐसा कुछ नहीं है। तो ये मंथ आपके लिए, आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें बिजनेस का, तो उसका घर होता है दोस्तों सेवेंथ हाउस का, और सेवेंथ हाउस के मालिक देव गुरु बृहस्पति बनते हैं, जिनकी स्थिति बहुत ही अच्छी रहेगी मार्च में। तो जाहिर सी बात है कि व्यापार भी आपका अच्छा रहेगा, परंतु अगर आप थोड़ा सा और ज़्यादा मेहनत ऐड करते हैं अपने कार्यों में तो हाँ, ऑब्वियसली बिजनेस में ग्रोथ भी होगा। और ऐसा इसलिए भी क्योंकि बुध होते हैं व्यापार का कारक, तो डेली इनकम में आपकी ग्रोथ होगी और इधर शनि भी अच्छे पोजीशन में है तो कोई दिक्कत भी नहीं आने वाली। तो हाँ, अब आप फुल्ली कॉन्फिडेंट के साथ आगे बढ़ेंगे। कॉन्वर्सेशन का जो वे है, जो तरीका है, इसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से यूज करेंगे। वहीं जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी आपके सामने टिक नहीं पाएंगे। लेकिन लेकिन एक बात का ध्यान अवश्य रखिएगा कि जल्दबाजी आपको किसी भी फील्ड में नहीं करना है, बैलेंस्ड रहते हुए आपको आगे बढ़ते जाना है। बाकी ऑल the best, धन्यवाद।